Hello student, welcome to my channel education tech point. तो आज हम शुरू करने वाले हैं, स्टार्ट करेंगे क्लास फिफ्थ के लिए CBSE बोर्ड में चैप्टर नंबर फर्स्ट। उस चैप्टर का नाम है computer memory. इस चैप्टर को हम दो पार्ट में फिनिश करेंगे। तो आज फिनिश करने वाले हैं Part 1। तो चलते हैं अपने computer पर चैप्टर की तरफ। ओके, तो सबसे पहले आता है कि computer की मेमोरी की बात की गई है। तो मेमोरी, जैसे आपके पास मेमोरी, अब मेमोरी हमारे पास नापी किसमें जा, जाती है? तो there are different units of measurement such as grams and kilograms. देखिए, अलग-अलग जब हम किसी चीज़ को नापते हैं, तौलते हैं, जैसे कि तौलने के लिए अगर हम ऑयल लेंगे तो ऑयल लीटर में तौला जाता है, शुगर लेंगे वो केजी में तौली जाती है। तो उसी तरह computer में भी नापतौल होती है। तो हाल फिलहाल हम ये जानते हैं तो मेजरमेंट के लिए जैसे आपने ग्राम्स को पढ़ा हुआ, किलोग्राम को फॉर वेट, ये ग्राम एंड किलोग्राम वेट के लिए काम आते हैं, है ना। Metre and kilometre for distance, metre and kilometre distance, दूरी के लिए दूरी मीटर और किलोमीटर में नापी जाती है। Similarly there is a unit for measuring the computer memory. इसी तरीके से computer में मेजर्स करने के लिए हमारे पास computer memory होती है। तो देयर इज ए यूनिट, उसकी यूनिट होती है वो। ओके, तो सबसे पहले जानते हैं बिट क्या होता है। लास्ट क्लास में भी हमने बिट पढ़ा है, थोड़ा अब एक्सप्लेन ज़्यादा करेंगे। A computer can understand only the binary language. तो अभी अभी लास्ट क्लास मतलब फोर्थ में पढ़ा था कि computer केवल एक ही लैंग्वेज को समझता है, वो है binary language. This is because, ऐसा क्यों है? A computer is an electronic machine and understand only two states. Computer एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन है और केवल उसमें क्या होता है, can understand only two state, on represent by one and off represent by one. तो बाइनरी डिजिट हमारी जीरो होती है और वन होती है। तो वन क्या रिप्रेजेंट करता है कि हमारी डिवाइस ऑन है, और जीरो क्या रिप्रेजेंट करता है कि हमारी डिवाइस ऑफ है। ठीक है, Binary language consist of zero and one. तो बाइनरी लैंग्वेज में क्या करता है, जीरो और वन ही होता है, इसके अलावा कोई वैल्यू नहीं होती। These binary digits zeros and ones are called bits. जो जीरो और वंस होते हैं उन्हीं को हम क्या कहते हैं, बिट्स कहते हैं। अब जानते हैं निबल क्या होता है। A group of four bits, चार बिट को लेते हैं तब एक निबल बनता है। निबल भी एक यूनिट होता होती है, computer की यूनिट होती है, computer की मेमोरी होती है। Is called nibble, और वो क्या कहलाता है हमारा, निबल कहलाता है। बाइट के बारे में पढ़ते हैं। Byte a group of eight bit, eight bit देखो यहाँ क्या है, हमने रीड किया था फोर बिट में वन निबल होता है और एट बिट में एक बाइट होता है। Is called byte. A byte is the smallest unit. Byte क्या होती है, स्मॉलेस्ट, छोटी यूनिट होती है, छोटी इकाई होती है, ठीक है। Which can represent a data item और कैरेक्टर। इसमें क्या करते हैं, डे या तो कोई डेटा होगा या कोई कैरेक्टर होगा। कैरेक्टर का मतलब होता है हमारा ए टू जेड हो सकता है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। अगर आपको कोई टॉपिक पसंद नहीं आया हो, मीन टू से समझ में नहीं आया हो, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख भेजना, मैं आपको फिर से इसको एक्सप्लेन करूँगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो एक टेबल दी गई है जिसमें बताया गया है कि के बी, एम बी, जी बी मतलब ये मिलाकर कैसे एक यूनिट बनती है। जैसे हमारे ग्राम को मिला के हमारा एक के जी बनता है, तो कितने ग्राम को, मतलब हंड्रेड ग्राम को। जैसे हम यूनिट हम पहले भी पढ़ चुके हैं मैथ में, हंड्रेड ग्राम को equal to sorry thousand gram equal to one K G. Okay, इसी तरह इसमें भी होता है। चलिए तो देखते हैं, हम इसको समझने के लिए इसको अपोजिट समझेंगे। अपोजिट कैसे, हम इस सीरीज में समझेंगे कि 1024, देखिए यहाँ पर ध्यान से देखिए कि सारा 1024 की ही सीरीज में है, आपको इतना लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, अलग-अलग एक ही है। तो यहाँ हम कहेंगे कि ये छोटी इकाई है, ये स्मॉलेस्ट है, तो इससे अगर बड़े होता है तो के बी होता है। तो 1024 बाइट्स में 1 के बी होता है।
One zero two four K B में वन एम बी होता है, one zero two four M B में वन जी बी होता है और one zero two four G B में वन टी बी होता है और इससे बड़ा होता है one zero two four T B में वन पी बी होता है। पी बी की फुल फॉर्म होती है पेटाबाइट और टी बी की फुल फॉर्म होती है terabyte, G B gigabyte, mega M B byte, sorry megabyte और के बी किलोबाइट। ओके, इस तरह से हम इजीली इसको लर्न कर सकते हैं। ओके, हमें क्या होना चाहिए, हमें ये सीरीज होनी चाहिए कि सबसे छोटी बाइट्स, उससे बड़ी के बी, उससे बड़ी एम बी, उससे बड़ी जी बी, उससे बड़ा होता है टी बी और उससे बड़ा होता है पी बी। सिर्फ हमें ये सीरीज याद रखने की ज़रूरत है। अब computer की मेमोरी की बात करते हैं। जैसे computer की मेमोरी, जैसे आपकी मेमोरी होती है ऐसे computer में भी मेमोरी होती है। A computer is just like a human brain. Computer कैसे होता है? जैसे इंसान का दिमाग, इसकी मेमोरी इंसान के दिमाग की तरह। It is use to store data. इसमें डेटा स्टोर करते हैं, इंस्ट्रक्शंस, कोई भी इंस्ट्रक्शंस हों उनको स्टोर करते हैं। Computer memory is the storage space. Computer memory क्या होती है? एक storage space in the computer. Computer में स्टोरेज स्पेस होता है। स्टोरेज मतलब जैसे आपने अपने फ़ोन में देखा होगा कि आपके मोबाइल में कितना स्टोर है, बोले मेरे में वन जी बी है, टू जी बी है। इस तरह से computer में भी one G B, two G B है ना, फाइव हंड्रेड जी बी ऐसे होता है। Where data is to be processed, जहाँ डेटा को प्रोसेस किया जाता है and instructions required to processing. और क्या करते हैं, जो भी इंस्ट्रक्शन, इंस्ट्रक्शंस रिक्वायर्ड होते हैं, ज़रूरत होती है, वो प्रोसेसिंग आर स्टोर्ड, और वो क्या हो जाता है, प्रोसेस होता है और वो स्टोर हो जाता है। Computer में कोई भी काम करते हैं तो पहले स्टोर होगा, उसके बाद वो प्रोसेस्ड करेगा। Type of computer memory, computer memory के टाइप पढ़ते हैं। The computer memory can be classify into following two prime two types, primary memory and secondary memory. ठीक है, computer को दो मेमोरी में बांटा गया है, नंबर वन प्राइमरी मेमोरी और नंबर टू सेकेंड मेमोरी। अब इसको एक डायग्राम के थ्रू समझाया है। तो सबसे पहले होता है computer memory. Computer memory में ही दो पार्ट होते हैं, नंबर वन प्राइमरी मेमोरी और number second secondary memory. Okay, It is also divided many parts. Primary memory में रैम हो जाता है हमारा और रोम हो जाता है। और सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी आपने बहुत सुना होगा कि आपके पास चिप है, पेन ड्राइव है, सीडी है, डीवीडी है, ब्लू रे डिस्क, इसके बारे में आगे पढ़ेंगे, और पेन ड्राइव तो आप जानते ही हो। तो इनके बारे में आपने पहले सुना होगा, थोड़ा आज एक्सप्लेन भी करेंगे। तो एक्सप्लेन करते हैं। प्राइमरी मेमोरी क्या होती है? प्राइमरी मेमोरी को मेन मेमोरी बोलते हैं, मुख्य memory. Primary memory holds only those data and instructions. Primary memory क्या करता है, केवल उसी डेटा को, उसी इंस्ट्रक्शंस को on which the computer is currently working, जो computer करंटली वर्क कर रहा है, ठीक है। It has limited capacity and data is lost lost when is power switched off. देखिए computer में क्या होता है कि जब भी हम कोई चीज़ इंस्टॉल करते हैं वो उसकी मेमोरी में जाता है, और रैम क्या करता है, रैम उसकी जब आप चालू करते हो, computer स्टार्ट करते हो, तो रैम में वो स्टोरेज रैम में भेजता है, देन तब आपका काम होता है। It is divided into two sub category, RAM and ROM. इसको भी दो कैटेगरी में डिवाइड किया है, रैम को, सॉरी रैम में एंड रोम में। तो सबसे पहले रैम के बारे में जानते हैं। तो रैम की फुल फॉर्म तो समझ गए होगे आप, random access memory. It is the internal memory. Internal मतलब ये सीपीयू के अंदर लगी होती है, है ना। Internal memory of the CPU storing. CPU तो आपने देखा होगा, storing data, program and program result. ये डेटा को स्टोर करता है, प्रोग्राम बनाता है एंड उनका रिजल्ट देता है। It is read write memory. इसको हम रीड भी कर सकते हैं और इसको राइट भी कर सकते हैं। Which store data until the machine is working. लेकिन ये कब तक होगा, जब तक आपका computer ऑन है। अगर computer ऑफ हो जाएगा तो ये रैम अपना काम करना छोड़ देगी। As soon as the machine is switched off, वही ये जैसे ही मशीन हमारी स्विच ऑफ होती है, डेटा इज इरेज्ड। डेटा क्या हो जाएगा, इरेज्ड हो जाएगा, लॉस्ट हो जाएगा। This type of memory is volatile in nature. Volatile memory, ये, ये क्या मेमोरी कहलाती है, वॉलेटाइल मेमोरी कहलाती है। ओके, वॉलेटाइल का मतलब होता है टेम्परेरी मेमोरी।
टेम्प्रेरी मतलब टेम्प्रेरी मतलब बस, बस जब तक computer ऑन है तब तक इसके अंदर डेटा है, उसके बाद डेटा नहीं रहता। ये होता है टेम्परेरी मेमोरी। अब चलते हैं रीड ओनली मेमोरी। लास्ट में हमने उसका फिगर नहीं देखा था। ये मैं, ये ऐसी होती है रैम, ठीक है। चलते हैं अब आगे। Read only memory, the memory from which we can only read but can not write. हम केवल रीड कर सकते हैं, उसको राइट नहीं कर सकते हैं, केवल पढ़ सकते हैं, चेंज नहीं कर सकते हैं। This type of memory is non volatile. मतलब नॉन वोलेटाइल मतलब परमानेंट मेमोरी, इसको बोलते हैं परमानेंट। मैं लिख देता हूँ, okay, permanent memory in nature. इसकी जो इसकी फितरत होती है, आदत होती है, वो परमानेंट की होती है। The information is stored permanently in such memories during the manufacturing. जब इसको बनाते हैं तो इसके अंदर ऑलरेडी एक मतलब ऑलरेडी मेमोरी भर दी जाती है जब मैन्युफैक्चर करते हैं तब। A ROM store such instruction that are required to start a computer. ये क्या कहता है, ROM store such instructions. ROM के अंदर ऑलरेडी कुछ इंस्ट्रक्शंस दे दिए जाते हैं that are required to start. और क्या इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं, computer की जो स्टार्ट होने की रिक्वायरमेंट होती हैं, ये इंस्ट्रक्शंस इसमें दे दिए जाते हैं। तो ये चैप्टर हमारा यहीं फिनिश होता है, सॉरी चैप्टर फिनिश नहीं होता है, चैप्टर का Part 1 फिनिश होता है। ओके, अगर कुछ समझ में ना आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए, मैं आपको दूसरी वीडियो में उसको क्लियर कर दूंगा। ओके, एंड, uh, वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, subscribe and press the bell icon for getting new notifications. Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो Part 2 में।